हाय किड्स, आज हम करेंगे chapter 3.2 compere a programme, किसी प्रोग्राम को होस्ट करना। तो जब भी किसी प्रोग्राम को होस्ट करना होता है तो जो इंसान जो होस्ट कर रहा है वो क्या करता है, उसकी क्या-क्या ड्यूटीज हैं, क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, ये आपको इस चैप्टर से पता चलेगा। तो सबसे पहले तो जो होस्ट है वो एक वेलकम स्पीच देगा, सबका स्वागत करेगा। तो यहाँ पे वही हो रहा है। Good morning friends, it is a pleasure for me to welcome you all to this festive occasion. ये मेरे लिए खुशी की बात है कि मैं आप सबका स्वागत करूँ इस खुशी के मौके पे। प्लीज टेक योर सीट्स, अपनी सीट पे बैठ जाएँ। May I request you to keep your mobile switched off और ऑन साइलेंट मोड। मैं रिक्वेस्ट करूँगी कि आप अपने फोन को स्विच ऑफ कर दें या साइलेंट मोड पे कर दें। Let us ring into the merry mood of youthful creative expressions and forget our preoccupations and ringtones for the time being. ये जो समय है, अच्छा सा खुशनुमा समय, जहाँ पे जो युवा लोग हैं वो अपनी रचनात्मकता का प्रदर्शन करेंगे, चलिए हम उसका हिस्सा बन जाते हैं। और जो भी हमारे पास जो काम है, जि-, जिन भी काम में हम अपने आप को बिजी रखते हैं, उन्हें हम कुछ टाइम के लिए भूल जाते हैं। तो जो भी हमारे काम है और जो भी हमारे फोन की रिंगटोन्स हैं, उन्हें हम कुछ टाइम के लिए साइड में कर देते हैं और इस प्रोग्राम का आनंद उठाते हैं। अराइवल ऑफ द डिग्निटरीज, तो जितने भी बड़े-बड़े वीआईपी लोग हैं वहां पे जो आ रहे हैं उनका स्वागत। I am happy to announce that the dignitaries have arrived. I request you all to be seated. मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जितने भी वीआईपी लोग हैं, जितने भी हमारे गेस्ट हैं, वो आ गए हैं, तो अब आप सब लोग बैठ जाएं। I request our head girl Miss Shubhda Muraka to escort the dignitaries to the dais. मैं रिक्वेस्ट करूंगी हमारी हेड गर्ल मिस शुभदा मुरका से कि वो जितने भी वीआईपी हैं उन्हें पोडियम तक लेके आएं। तो एस्कॉर्ट का मतलब होता है कि जब आप किसी इंसान के साथ चलो, उसे बताओ कि यहाँ जाना है और उसके साथ आप चल रहे हो, तो उसे कहते हैं एस्कॉर्ट। डायस क्या है? पोडियम। जब आप आपके स्कूल में अगर कोई भी प्रोग्राम हो रहा हो तो स्टेज पे एक लकड़ी का जो स्ट्रक्चर रहता है जहाँ पे माइक लगा होता है, उसे कहते हैं डायस या podium. Commencement of the programme, programme को शुरू करना, उसकी शुरुआत। Honorable Chief Guest of today's function and an artist of great renown, Shri Charudatta Diwan. तो जो चीफ गेस्ट हैं उनका नाम लिया जा रहा है, जो कि बहुत बड़े आर्टिस्ट, बहुत बड़े कलाकार भी हैं। President of Balanand Education Society Shri Avadhoot Pathak. Balanand Education Society के प्रेसिडेंट भी वहां पे हैं Avadhoot Pathak. Principal Ajinkya Parkhi, vice principal Shaila Singh और जितने भी गेस्ट, माता पिता, टीचर्स और जितने भी मेरे क्लासमेट्स और मेरे स्कूल के बच्चे वहां पे हैं, मैं सबका स्वागत करती हूँ बालानंद विद्यालय की तरफ से। We have gathered here for the inauguration of our school art festival. हम यहाँ पे इकट्ठा हुए हैं हमारे स्कूल के आर्ट फेस्टिवल का उद्घाटन करने के लिए।
Lighting the lamp, दिया जलाना। Let us begin this auspicious occasion with something symbolic of knowledge and learning. चलिए हम इस बहुत अच्छे अवसर की शुरुआत जो है वो करते हैं उस उस चीज से जो प्रतीक है ज्ञान का और शिक्षा का, यानी दिया जलाना। वो किस चीज का प्रतीक है? ज्ञान और शिक्षा का। And for this, I would like to request all the honorable members on the dais to kindly light the traditional lamp and offer prayers. इसके लिए मैं रिक्वेस्ट करूँगी कि जितने भी आज, जितने भी आदरणीय लोग जो हैं, जो पोडियम पे वहाँ पे इस समय खड़े हुए हैं, वो सब दिया जलाएँ और अपनी अपनी प्रेयर्स जो है वो ऑफर करें। Friends, look at the amazing quality of this lamp. When lit, not only does it carry the tremendous potential to break the darkness of the night, but also leaves way for a thousand other lamps to be lit from its flames. दोस्तों देखिए इस लैंप में कितनी खूबियाँ हैं। ये जो है, ये जब जलता है तो इसके अंदर इतनी ताकत है कि ये अंधेरे को उजाले में बदल सके, और इसके अंदर इतनी ताकत और भी है कि ये और भी कई दिए जो है अपने से जला सकता है। तो एक दिया जो है वो अंधेरे को खत्म कर सकता है और वही दिया जो है और बहुत सारे दियों को जला भी सकता है। Likened to the lamp is knowledge. जो ज्ञान है वो दिए की तरह ही है। Knowledge too spreads light. जो ज्ञान है वो भी रोशनी फैलाता है। It neither divides nor subtracts. ना तो वो लोगों को बांटता है और ना ही उन्हें कम करता है। It only adds and multiplies. वो खाली लोगों को जो है आगे ही आगे बढ़ाता है। Miss Anagha Bhatia of standard eight and her group will now sing the school song. Anagha Bhatia जो स्टैंडर्ड एट में है वो अपने ग्रुप के साथ अब स्कूल का गाना गाएँगी। Welcome and introduction of the guest. जो वहाँ पे मेहमान हैं उनका स्वागत और बताना कि वो कौन कौन है, उनका इंट्रोडक्शन। अतिथि देवो भव, जो मेहमान है वो भगवान के समान होते हैं। Our Indian culture regards guests as gods. Let us welcome and honor our distinguished guests. हमारी जो भारतीय सभ्यता है वो मेहमान को भगवान के समान कहती है। चलिए हम स्वागत करते हैं हमारे जाने माने अतिथियों का। It is indeed our proud privilege to have amidst us a very eminent personality from the field of art and culture, renowned artist, a painter of international repute and proud recipient of many prestigious awards, President of Kala Ranjan Academy, Shri Charudatta Diwan. ये मेरे लिए बहुत गर्व गर्व की बात है कि मैं आपको मिलाऊं हमारे चीफ गेस्ट से। वो कौन है? वो बहुत ही जानी मानी हस्ती हैं कला के क्षेत्र में। वो बहुत ही बड़े पेंटर हैं, उन्हें सारी दुनिया में जाना जाता है, उन्हें बहुत सारे अवार्ड्स भी मिल चुके हैं और वो कला रंजन एकेडमी के प्रेसिडेंट भी हैं, Shri Charudatta Diwan. I would request our principal to welcome him by offering a token of our love and appreciation. Books, two volumes of Cherished Lives of Great Artists. मैं हमारी प्रिंसिपल से रिक्वेस्ट करूँगी कि वो हमारे चीफ गेस्ट का स्वागत करें उन्हें किताबें देके, दो volumes cherished lives of great artist की। We are offering books because flowers might perish but books can stay forever. हम उन्हें किताबें इसलिए दे रहे हैं क्योंकि फूल तो मर जाएंगे पर किताबें हमेशा रहेंगी। Thank you sir. I would now request the convener of this art festival, our art teacher, respected Miss Shilpa Sanghani, to welcome the beacon of our institution. अब मैं रिक्वेस्ट करूंगी हमारी आर्ट फेस्टिवल को जिन्होंने पूरा आयोजित किया, हमारी आर्ट टीचर शिल्पा संघानी से कि वो जो है हमारी इंस्टीट्यूशन के जो चमकते हुए सितारे हैं उनका स्वागत करे। The president of Balanand Academy Mister Avadhoot Pathak. तो अवधूत पाठक जो हमारे प्रेसिडेंट हैं बालानंद अकेडमी के, उनका स्वागत करेंगी हमारी आर्ट्स की teacher. I would now request our school captain and cultural in charge, Miss Shubhda Murka, to welcome our ever inspiring dynamic principal, Doctor Ajinkya Parkhi sir. अब मैं रिक्वेस्ट करूंगी हमारी स्कूल कैप्टन और कल्चरल टीम की इंचार्ज शुभदा मुर्का को कि वो हमारे प्रिंसिपल, जो कि हमारे लिए एक इंस्पिरेशन है, डॉक्टर अजिंक्य पारखी, उनका स्वागत करें वो। Our enthusiastic vice principal will be welcomed by Miss Anagha Bhatia. हमारे जो उत्साही वाइस प्रिंसिपल हैं उनका स्वागत होगा अनघा भाटिया के द्वारा। Thank you dear Anagha. Introductory speech. अब एक स्पीच होगा जिसमें आपको आर्ट फेस्टिवल के बारे में बताया जाएगा। To apprise you about the art festival, I request the principal, respected Doctor Ajinkya Parkhi, to deliver his introductory speech. आपको इस आर्ट फेस्टिवल के बारे में बताने के लिए अब मैं रिक्वेस्ट करूंगी हमारे प्रिंसिपल आदरणीय अजिंक्य पारखी से कि वो आके जो है यहाँ पे स्पीच दें। बुक रिलीज, बुक का उद्घाटन। Friends, we have prepared here a volume comprising photographs of all the beautiful and unique pieces of art which are displayed today in the auditorium. दोस्तों, हमने एक किताब जो है वो बनाई है जिसमें जितने भी यहाँ पे ऑडिटोरियम में खूबसूरत कला के पीसेस का प्रदर्शन हो रहा है उसके चित्र हैं। तो वो जो किताब है उसमें सारे चित्र हैं इन कला के पीसेस के। They are the artistic and skillful contributions from our students. ये हमारे छात्रों की जो है कला का प्रदर्शन है। I request the chief guest to release this special book on this occasion and formally inaugurate the art festival. अब मैं रिक्वेस्ट करूंगी हमारे चीफ गेस्ट से कि वो इस किताब का उद्घाटन करें और साथ ही जो है हमारे इस आर्ट फेस्टिवल का भी उद्घाटन करें। Thank you sir. I know this has aroused curiosity in you to see the exhibition. मुझे पता है कि अब आपके अंदर बहुत जिज्ञासा जाग गई है इस एग्जीबिशन को देखने की। After this programme you can take that pleasure. इस प्रोग्राम के खत्म होने के बाद आप वो देख सकते हैं।
Cultural programme. तो अब सांस्कृतिक कार्यक्रम जो है शुरू होगा। I know you all are eagerly waiting to listen to the gems of music from our school. मुझे पता है कि आप बहुत ही तीव्र इच्छा के साथ इंतजार कर रहे हैं हमारे स्कूल के म्यूजिक को सुनने का। We now invite this talented band of musicians to display their talent. मैं आमंत्रित करूंगी इस बहुत ही टैलेंटेड बैंड को जो अपने म्यूजिक का प्रदर्शन करेंगे। We proudly present the Taal Kacheri. मैं बहुत ही गर्व के साथ प्रस्तुत करती हूँ ताल कचहरी। Sahil of Standard 10A will give a vocal rendition and the same piece will be demonstrated on different instruments. Sahil जो स्टैंडर्ड 10 का बच्चा है वो गाना गाएगा और वही धुन जो है बाकी के इंस्ट्रूमेंट्स पे बजाई जाएगी। Let's enjoy the Taal Kacheri. चलिए हम ताल कचहरी का आनंद लेते हैं। वर्षा मृदंगम पे है, विवेक ढोलक बजा रहा है, जुबीन तबला और गोविंद जो है घाटम। Let us have a big round of applause for the excellent demonstration. इस अद्भुत प्रदर्शन के लिए चलिए जोर से ताली बजाते हैं। Different states display their unique identity through their respective culture. अलग-अलग राज्य जो है वो अलग-अलग तरीकों से जो है अपनी सभ्यता का प्रदर्शन करते हैं। Standard 7C will now give a beautiful presentation on the famous Koli dance from Maharashtra. Koli dance जो महाराष्ट्र से है उसका प्रदर्शन करेंगे स्टैंडर्ड 7 के बच्चे। What a wonderful presentation! कितनी अद्भुत प्रेजेंटेशन थी। Now a light comedy play will be presented by Standard 9C. अब जो है एक हल्की कॉमेडी का जो नाटक है वो प्रस्तुत किया जाएगा स्टैंडर्ड 9 के द्वारा। I would like to request Standard 9 artists to perform their play, The Boy Comes Home by A. A. Milne. अब मैं रिक्वेस्ट करूंगी स्टैंडर्ड 9 के बच्चों से कि वो अपने प्ले का प्रदर्शन करें। उसका नाम है The Boy Comes Home. That was indeed a fantastic performance. ये तो सच में बहुत ही अद्भुत परफॉर्मेंस थी। प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन. अब जो है इनाम वितरित होगा। You are all eagerly waiting for the prize distribution. आप सब जो है उत्सुकता के साथ प्रतीक्षा कर रहे हैं प्राइज मिलने की। There are butterflies in your stomachs. आपके पेट में तितलियां हैं, ऐसा है। You will soon be relieved of your anxiety. जल्दी जो है आपकी इस चिंता से आपको मुक्ति मिलेगी। Everyone is unique in his or her potential. हर कोई जो है उसके अंदर एक यूनिक क्षमता होती है, यानी हम सबके अंदर हमारा कुछ ना कुछ अनोखा टैलेंट है। All are talented, yes, but some do perform better and their talent needs to be appreciated. हर किसी में कुछ ना कुछ टैलेंट है, ये बात सच है, पर कुछ लोग जो है वो किसी और से थोड़ा अच्छा परफॉर्म करते हैं एंड ये जरूरी है कि हम उनकी इस परफॉर्मेंस को अप्रिशिएट करें, उन्हें बताएं कि उन्होंने अच्छा परफॉर्म किया है। I would now invite the chief guest to declare the prize winners and give away the prizes for the different categories of art. Thank you, sir. अब मैं रिक्वेस्ट करूंगी हमारे चीफ गेस्ट से कि वो जिन बच्चों को प्राइज मिला है उनके नाम डिक्लेयर करें और प्राइज दें डिफरेंट कैटेगरीज में।
Address by the chief guest. अब चीफ गेस्ट जो है भाषण देंगे। I would now request our illustrious chief guest to address the audience. अब मैं रिक्वेस्ट करूँगी हमारे माननीय चीफ गेस्ट से कि वो ऑडियंस को कुछ कहें। Thank you, sir. Your speech has given us wonderful insights on various aspects of art and culture. Thank you, sir. आपका जो भाषण है उसने हमें बहुत ही अद्भुत नजरिया दिया है आर्ट और कल्चर के बारे में। We are immensely grateful to you for your invaluable words of enlightenment. हम आपके बहुत ज्यादा आभारी हैं आपके इन अमूल्य शब्दों के लिए जो आपने हमें कहे हैं। वोट ऑफ थैंक्स। अब सबको जो है धन्यवाद देने के लिए एक स्पीच होगा। Before we draw the curtain, I take the opportunity to thank all those who have lent a helping hand to make this art festival meaningful, and for the formal vote of thanks, I invite the convener of this program, our art teacher, Miss Shilpa Singhani. इससे पहले कि हम जो है पर्दे गिराएँ, मैं चाहूँगी सब लोगों का शुक्रिया अदा करना जिन्होंने इस आर्ट फेस्टिवल को इतना सक्सेसफुल बनाया। और मैं इनवाइट करूँगी हमारी आर्ट फेस्टिवल को जो आयोजित करने वाली शिल्पा संघानी हमारी आर्ट टीचर हैं, वो आके जो है फॉर्मली सबको धन्यवाद दें। Thank you for watching. अगर आपको कोई भी डाउट है या फिर कोई सजेशन है तो आप उसे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। Thank you.